Welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम मनी एंड बैंकिंग के लगभग 35 multiple choice क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। सबसे पहला जो आज का हमारा प्रश्न है, मुद्रा मूल्य में परिवर्तन से प्रभावित होता है। ठीक है, मुद्रा का मूल्य जब बदलता है, ठीक है, मुद्रा का मूल्य बदलने का मतलब क्या हो गया कि जब अर्थव्यवस्था में कीमतें बढ़ती हैं या कीमतें घटती हैं तो उससे मुद्रा की जो क्रय शक्ति है वो क्या होगी, बदल जाएगी। ठीक है, तो मुद्रा के मूल्य में परिवर्तन से क्या होगा, कीमत स्तर भी प्रभावित होगा, जो उपभोग का स्तर है वो भी प्रभावित होता है, उत्पादन का स्तर भी प्रभावित होगा। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ। ठीक है, मुद्रा के मूल्य में परिवर्तन से कीमत स्तर, उत्पादन स्तर, उपभोग का जो स्तर होता है वो सभी प्रभावित होते हैं। दूसरा है, जब मुद्रा की पूर्ति उसकी मांग से अत्यधिक हो जाती है। ठीक है, मुद्रा की मांग की तुलना में अगर मुद्रा की पूर्ति ज्यादा है, अर्थव्यवस्था में मुद्रा की मात्रा ज्यादा हो जाती है, तो ये एक तरह से किसको दर्शाता है, मुद्रा प्रसार, इन्फ्लेशन को। ठीक है, मुद्रा की पूर्ति अगर ज्यादा होगी तो इससे क्या होगा, वस्तु एवं सेवाओं की कीमतें क्या होगी, बढ़ेगी। ठीक है, कीमत स्तर बढ़ेगा। तो यहाँ पे कीमत स्तर बढ़ना एक तरह से किसको दर्शाता है, इन्फ्लेशन को दर्शाता है, मुद्रा प्रसार को दर्शाएगा। अगला है, मुद्रा संकुचन की स्थिति में सामान्य मूल्य स्तर। देखिए, मुद्रा संकुचन की जो स्थिति है वो मुद्रा प्रसार के बिल्कुल विपरीत है। मुद्रा प्रसार में एक तरह से क्या होता है, जो सामान्य कीमत स्तर है वो बढ़ जाता है, लेकिन मुद्रा संकुचन की जो स्थिति होती है उसमें सामान्य कीमत स्तर क्या होगा, घटेगा, गिर जाएगा। तो ऑप्शन हमारा सेकंड इसमें सही होगा। अगला देखिए, मुद्रास्फीति किसी अर्थव्यवस्था में वस्तु एवं सेवाओं की समग्र प्रभावी मांग में वृद्धि के कारण उत्पन्न होती है। देखिए, किसी भी अर्थव्यवस्था में वस्तुओं की अगर मांग बढ़ती है तो इसको हम क्या कहते हैं, प्रभावी मांग। ठीक है, वस्तु एवं सेवाओं की अगर समग्र मांग बढ़ेगी, प्रभावी मांग बढ़ेगी, तो मांग बढ़ने से जब वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाती हैं तो इसको हम क्या कहते हैं, मांग जनित मुद्रास्फीति कहते हैं। ऑप्शन हमारा फर्स्ट। ठीक है, और जब लागत बढ़ने से अगर मुद्रास्फीति उत्पन्न हो जाती है, लागत प्रेरित मुद्रास्फीति एक अर्थव्यवस्था में किसमें वृद्धि के कारण उत्पन्न होती है, तो लागत का मतलब किससे है हमारा यहाँ पे, उत्पादन की लागत से है। तो जब उत्पादन की लागत बढ़ती है, उत्पादन की लागत बढ़ने से अगर कीमत स्तर बढ़ जाता है, तो इस प्रकार की जो स्थिति है इन्फ्लेशन, उसको हम क्या कहेंगे, कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन, लागत प्रेरित मुद्रास्फीति।
अगला है मुद्रास्फीति उत्पादक वर्ग के लिए। देखिए मुद्रास्फीति की स्थिति में क्या होता है, कीमत स्तर बढ़ जाता है। तो जो उत्पादक होता है उनके पास में जो भी उत्पादन होता है उनकी कीमत बढ़ने से उत्पादकों को लाभ होता है। तो मुद्रास्फीति से उत्पादक वर्ग के लिए क्या होगा, लाभदायक होगा। ठीक है, जो व्यापारी वर्ग होते हैं, उत्पादक वर्ग होते हैं, उनको मुद्रास्फीति से लाभ होता है। अगला देखिए, आय वर्ग के लिए मुद्रास्फीति हानिकारक होती है। ठीक है, मुद्रास्फीति जो है वो किन के लिए हानिकारक होगी, स्थिर आय वर्ग के लिए। ठीक है, जिनको एक निश्चित अवधि के बाद में निश्चित आय की प्राप्ति होती है, जैसे हर महीने जिनको सैलरी मिलती है, वेतन मिलता है, तो किसी व्यक्ति को अगर दस हजार रुपये का वेतन मिलता है तो ये क्या होगा, इसकी एक स्थिर आय हो गई है। तो इन लोगों को मुद्रास्फीति से क्या होगा, हानि होती है। तो स्थिर आय वाले व्यक्ति जो होते हैं, जिनको वेतन भोगी वर्ग हम कह सकते हैं, उनको क्या होगा, मुद्रास्फीति से हानि होती है। अगला है मुद्रास्फीति से एक तरह से क्या होगा अर्थव्यवस्था में, जब इन्फ्लेशन आता है तो इन्फ्लेशन से अर्थव्यवस्था के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, इससे अमीरी और गरीबी के जो अंतर है वो बढ़ेगा, मतलब आर्थिक विषमता बढ़ती है, लोगों में सट्टे की प्रवृत्ति बढ़ेगी। ठीक है, वो सोचेंगे भविष्य में कीमत और बढ़ जाएगी, ये सोच के वो क्या करते हैं, वस्तु एवं सेवाओं को अपने पास में स्टॉक कर लेते हैं, कालाबाजारी को बढ़ावा मिलता है। ये सारे एक तरह से मुद्रास्फीति के प्रभाव होते हैं। तो करेक्ट आंसर इसमें हमारा ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला देखिए, मुद्रास्फीति को रोकने का मौद्रिक उपाय नहीं है। इनमें से कौन सा मॉनेटरी इंस्ट्रूमेंट नहीं है? इन्फ्लेशन जब अर्थव्यवस्था में आ जाती है तो अर्थव्यवस्था को रोक, जो मुद्रास्फीति होती है उसको रोकने के लिए अर्थव्यवस्था में विभिन्न प्रकार के उपाय किए जाते हैं, जिसमें से मुख्य उपाय कौन से हैं? एक तो है मौद्रिक उपाय और दूसरे होते हैं राजकोषीय उपाय। ठीक है, राजकोषीय उपाय में कौन कौन से उपाय आते हैं? सरकार का जो आय होती है, जो टैक्स लगाती है, सरकार जो व्यय करती है, ऋण लेती है, नए नोट छापती है, ये सभी एक तरह से कौन से होते हैं? राजकोषीय उपाय। और मौद्रिक उपाय में जैसे कि बैंक दर में परिवर्तन करना हो गया, साख की राशनिंग हो गया, इस प्रकार के जो परिवर्तन होते हैं उनको मौद्रिक उपाय के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो देखिए करों में जो वृद्धि है वो एक तरह से राजकोषीय उपाय के अंतर्गत आता है, ये मौद्रिक उपाय नहीं है। ऑप्शन हमारा हो जाएगा इसमें तीसरा। अगला है, मुद्रा स्फीति को रोकने का राजकोषीय उपाय, ठीक है, राजकोषीय उपाय में मैंने कौन कौन से बताए थे कि जो सरकारी यहाँ पे लाइन है, ठीक है, सरकारी व्यय में कमी हो सकता है, ठीक है, सरकार अपना खर्चा कम कर दे, सरकार लोगों से जो ऋण ले रही है, सार्वजनिक ऋण जिनको कहा जाता है, उनको बढ़ा दिया जाए ताकि अर्थव्यवस्था में मुद्रा की मात्रा कम हो जाए, लोगों को बचत करने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। तो ये सारे एक तरह से क्या होते हैं, राजकोषीय उपाय होते हैं। करेक्ट आंसर इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ। अगला है मुद्रा के अधिमूल्यन से हतोत्साहित होते हैं। देखिए एक तो होता है मुद्रा का अवमूल्यन, ठीक है, मुद्रा के अवमूल्यन में क्या होता है, हमारे देश की जो घरेलू मुद्रा है उसका विदेशी मुद्रा के रूप में मूल्य कम कर दिया जाता है। एक डॉलर का मूल्य अगर पचास रुपए है, अब अवमूल्यन का मतलब क्या हो गया, एक डॉलर का मूल्य कितना कर दिया जाए, साठ रुपए कर दिया जाए। तो इससे क्या होगा, निर्यात बढ़ेंगे, क्योंकि विदेशियों को क्या होगा, पहले पचास रुपए में जितनी वस्तुएं उनको एक डॉलर में मिल रही थी पचास रुपए की हम उनको दे रहे थे, अब उनको हम एक डॉलर में साठ रुपए की वस्तु देंगे, मतलब उनको हम ज्यादा मात्रा में दे रहे हैं, इससे निर्यात क्या होते हैं, बढ़ते हैं। ये तो होता है अवमूल्यन। लेकिन अधिमूल्यन में क्या होता है कि एक डॉलर का मूल्य माना कि पचास रुपए है, अब सरकार ने क्या कर दिया, हमारी मुद्रा का अवमूल्यन कर दिया, मतलब एक डॉलर दिया चालीस रुपए कर दिया। पहले हम विदेशियों को एक डॉलर के बदले में पचास रुपए की वस्तुएं देते थे, अब एक डॉलर के बदले में हम चालीस रुपए की वस्तुएं दे रहे हैं, मतलब उनको कम मात्रा में वस्तुएं मिलेगी, इससे हमारे निर्यात क्या होंगे, कम होंगे। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है, निर्यात के ऊपर क्या होता है, अधिमूल्यन का विपरीत प्रभाव पड़ेगा। अगला है सामान्य अथवा नियंत्रित मुद्रा स्फीति आर्थिक गतिविधियों के विकास में एक तरह से क्या होती है, सहायक होती है, ठीक है। अर्थशास्त्रियों का क्या मानना है कि अर्थव्यवस्था में अगर वार्षिक रूप से दो प्रतिशत से तीन प्रतिशत तक अगर कीमतें बढ़ती हैं, ठीक है, कीमतों में जो वार्षिक वृद्धि है वो दो प्रतिशत तीन प्रतिशत के अगर आसपास होती है, तो इससे जो उत्पादक वर्ग हैं, जो अर्थव्यवस्था में उत्पादन कर रहे हैं, उनको एक तरह से लाभ होगा और वो भविष्य में क्या होगा, अधिक उत्पादन करने के लिए प्रोत्साहित होंगे, जिससे रोजगार का स्तर बढ़ेगा। तो जो कीमतों में वृद्धि का एक सामान्य स्तर होता है, जो नियंत्रित मुद्रास्फीति होती है, वो अर्थव्यवस्था में विकास में हमेशा सहायक होती है। अगला है अनियंत्रित मुद्रास्फीति, ठीक है, मुद्रास्फीति जब कीमतों में वृद्धि बहुत अधिक हो जाती है, 20 प्रतिशत से ज़्यादा, 50 प्रतिशत से ज़्यादा, कभी-कभी 100 प्रतिशत से भी ज़्यादा हो जाती है, तो इसको हम एक तरह से कहते हैं अनियंत्रित मुद्रास्फीति। और अनियंत्रित मुद्रास्फीति से एक तरह से क्या होगा, आर्थिक विकास की जो दर होती है वो एक तरह से रुक जाती है, ठीक है, जिसको हम कह सकते हैं कि जो अनियंत्रित मुद्रास्फीति होती है वो आर्थिक विनाश की वाहक होती है, ठीक है, इससे अर्थव्यवस्था का जो विकास है वो एक तरह से क्या होगा, रुक जाता है। अगला है मुद्रा अविस्फीति, ठीक है, डिफ्लेशन। ठीक है, तो मुद्रा अवस्फीति जो होती है जिसमें क्या होता है, कीमतों में कमी की प्रवृत्ति पाई जाती है, तो ये किसके विपरीत स्थिति है? तो कीमतों में जो वृद्धि होती है वो किसमें होती है? मुद्रा स्फीति में। तो ये जो डिफ्लेशन है वो इन्फ्लेशन का अपोजिट हम कह सकते हैं। ठीक है, मुद्रा अवस्फीति जो होती है वो मुद्रा स्फीति की विपरीत स्थिति एक तरह से कहा जा सकता है। अगला है, अवस्फीति की दशा में निम्नलिखित परिस्थिति में मानी जाएगी। ठीक है, प्रोफेसर पिगू की अगर हम बात करें तो उन्होंने क्या बताया कि जो अवस्फीति होती है उनको हम तीन प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं कि जब अर्थव्यवस्था में उत्पादन बढ़ता है लेकिन मौद्रिक आय क्या हो, स्थिर हो, उत्पादन की मात्रा स्थिर हो लेकिन मौद्रिक आय क्या हो जाए, कम हो जाए, या फिर मौद्रिक आय भी घटे लेकिन साथ साथ में उत्पादन क्या हो जाए, बढ़ जाता है। तो ये एक तरह से किसको दर्शाता है, अवस्फीति। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन फोर। अगला है, मुद्रा अवस्फीति के प्रमुख कारण हैं। ठीक है, मुद्रा अवस्फीति जो डिफ्लेशन है उसके क्या क्या कारण है कि जब अर्थव्यवस्था में उत्पादन अधिक हो जाए तो उत्पादन अधिक होने से क्या होगा, अगर लोग उसको नहीं खरीदे तो कीमतें क्या होगी, घटेगी, या पूंजी की जो सीमांत उत्पादकता है वो घट जाए, या फिर जो चलन में लेन देन करने के लिए मुद्रा की मात्रा होती है अगर वो कम होगी तो इससे वस्तुओं का क्रय विक्रय भी कम होगा। तो इन सभी से अर्थव्यवस्था में क्या होगा, अवस्फीति की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर्थ, उपरोक्त सभी। अगला देखिए, वेतन भोगी वर्ग अवस्फीति में। ठीक है, जब अर्थव्यवस्था में देखो हमने पढ़ा था कि मुद्रा स्फीति से क्या होता है, जो स्थिर आय वाले व्यक्ति होते हैं उनको हानि होती है, लेकिन अवस्फीति अगर डिफ्लेशन आ गया जिसमें कीमतों में कमी होती है तो जिन लोगों की आय निश्चित होती है, स्थिर होती है, जो वेतन भोगी वर्ग है उनको एक तरह से क्या होगा, इससे लाभ होगा। ठीक है, वस्तुओं की उनके पास में जो मुद्रा है उसकी क्रय शक्ति क्या होगी, बढ़ जाएगी कीमत स्तर घटने से। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। फिर है मुद्रा संकुचन को नियंत्रित किया जा सकता है। ठीक है, जब अर्थव्यवस्था में लेन देन करने के लिए मुद्रा की मात्रा कम हो जाती है तो इसको दूर करने के लिए क्या किया जाएगा, अर्थव्यवस्था में अतिरिक्त मुद्रा का निर्गमन किया जा सकता है, सस्ती मुद्रा नीति, ब्याज दरों में कमी की जा सकती है, साख का विस्तार किया जा सकता है, ये सारे उपाय किए जा सकते हैं। उपरोक्त सभी हमारा फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है मुद्रा अवस्फीति काल में सरकार को विकास व्यय में, देखिए अवस्फीति है, डिफ्लेशन है, मंदी की स्थिति है, तो मंदी की स्थिति को दूर करने के लिए क्या करना चाहिए? सरकार को अपना व्यय बढ़ाना चाहिए। सरकार जब व्यय बढ़ाएगी तो अर्थव्यवस्था में पैसा आएगा, ठीक है। तो सरकार को अपना व्यय क्या करना चाहिए? बढ़ाना चाहिए, ठीक है। सरकार अगर खर्चा अधिक करेगी, अर्थव्यवस्था में मुद्रा की मात्रा आएगी, जिससे लोगों को दूसरे लोग भी क्या करेंगे, उसको देख के व्यय करेंगे, ठीक है। मुद्रा की मात्रा ज्यादा आएगी जिससे अर्थव्यवस्था का विकास होगा। अगला देखिए, किसके अनुसार मुद्रास्फीति अन्यायपूर्ण है तथा अवस्फीति अनुपयुक्त। देखिए किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए अगर हम देखें तो मुद्रास्फीति और मुद्रा अवस्फीति, इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन, ये दोनों ही स्थितियां जो होती हैं वो अच्छी नहीं मानी जाती हैं, ठीक है। अच्छी क्यों नहीं मानी जाती हैं? क्योंकि देखिए जब अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति होती है तो उसके बहुत सारे विपरीत प्रभाव पड़ते हैं, आर्थिक असमानता बढ़ती है, अमीरी और गरीबी के बीच जो अंतर होता है वो बढ़ता जाता है। अब खर्चा अगर बढ़ जाएगा सरकार का तो उसको पूरा करने के लिए क्या करेगी सरकार? टैक्स लगाएगी, ठीक है। जनता के ऊपर टैक्स का प्रभाव पड़ता है। फिर अगर हम देखें तो लोग बचत नहीं करेंगे क्योंकि उनका खर्चा बढ़ जाता है। इसी तरीके से जो अनैतिक गतिविधियां होती हैं वो एक तरह से क्या होगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। लोगों के पास में पैसा ज्यादा है, कृत्रिम संपन्नता उसको हम कह सकते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी एक तरह से अर्थव्यवस्था के लिए क्या होती है, अन्यायपूर्ण होती है। और अविस्फीति जो होती है कि इससे अर्थव्यवस्था में एक निराशाजनक वातावरण पैदा हो जाता है, रोजगार जो होते हैं वो घट जाते हैं, मतलब बेरोजगारी एक तरह से क्या होती है, फैलने लग जाती है, मतलब संपूर्ण तरफ एक तरह से क्या होता है, निराशाजनक वातावरण हो जाता है, राष्ट्रीय आय घट जाती है एक तरह से, बेरोजगारी बढ़ती है। इसमें भी समाज का एक तरह से क्या होता है, नैतिक पतन होता है और उसको नियंत्रित करना भी एक तरह से क्या होता है, कठिन होता है। तो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है या इंपॉर्टेंट हम इसको आ, कथन कह सकते हैं, जो किसने कहा था, प्रोफेसर कीन्स ने, ठीक है। प्रोफेसर कीन्स ने क्या कहा था कि जो मुद्रा स्फीति होती है वो अन्यायपूर्ण होती है, जबकि अवस्फीति जो होती है वो अनुपयुक्त होती है। अगला देखिए इक्कीसवां, के सुधार को मुद्रा अवस्फीति कहा जाता है, ठीक है। देखिए अवस्फीति में एक तरह से क्या होगा, कीमतों में कमी की प्रवृत्ति पाई जाती है। तो देखिए जब मुद्रास्फीति की स्थिति होती है उसमें एक तरह से क्या होता है, कीमतें बढ़ने लगती हैं और कीमतों में बढ़ने की प्रवृत्ति होती है, उसको नियंत्रित करने के लिए जो काम किया जाएगा उसको हम क्या कहते हैं, मुद्रा अपस्फीति कहेंगे। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाना चाहिए फर्स्ट हो जाना चाहिए, ठीक है, कि मुद्रास्फीति में सुधार किया जाता है, मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए जो भी मौद्रिक उपाय किए जाते हैं, राजकोषीय उपाय किए जाते हैं, जिसके फलस्वरूप कीमतों में कमी की प्रवृत्ति पाई जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, मुद्रा अपस्फीति कहते हैं। और मुद्रा अपस्फीति जो होती है वो सदैव क्या होती है, ठीक है, तो ये एक तरह से क्या होगी, कृत्रिम, क्योंकि मुद्रास्फीति आ जाती है जब अर्थव्यवस्था में कीमतें बढ़ने लग जाती हैं, तो उसको नियंत्रित करने के लिए जो भी राजकोषीय मौद्रिक उपाय किए जाते हैं वो सारे एक तरह से क्या होंगे, कृत्रिम होंगे। ठीक है, ऑप्शन हमारा सेकंड। अगला देखिए, मुद्रा डैश को मंदी दूर करने के लिए जानबूझकर की गई स्थिति के रूप में परिभाषित किया जाता है। ठीक है, जब अर्थव्यवस्था में मंदी की स्थिति होती है उसको दूर करने के लिए जानबूझकर जो स्थिति एक तरह से मतलब जिसमें कीमतें बढ़ने की प्रवृत्ति पाई जाती है, मतलब बेरोजगारी की स्थिति भी है, साथ साथ में कीमतें भी एक तरह से ऊंचे स्तर पर हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, एक तरह से संस्फीति कह सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, आर्थिक मंदी काल में अर्थव्यवस्था को पुनः साम्य स्थिति में लाने के लिए नियंत्रित रूप से चलन मात्रा में की गई वृद्धि। ठीक है, जब अर्थव्यवस्था में मंदी की स्थिति होती है और उसको वापस संतुलन की स्थिति में लाने के लिए जब नियंत्रित मात्रा में चलन मात्रा में वृद्धि की जाती है, ठीक है, मुद्रा की मात्रा में, तो इससे कीमतों में धीरे धीरे वृद्धि की प्रवृत्ति पाई जाती है। तो ये एक तरह से अर्थव्यवस्था के विकास के लिए सहायक भी होती है। इसको हम क्या कहते हैं, मुद्रा संस्फीति कहते हैं। ठीक है, रिफ्लेशन। अगला है धीमी गति से बढ़ते हुए कीमत स्तर को। ठीक है, धीमी गति से कीमत स्तर बढ़ना मतलब कि वार्षिक वृद्धि कीमतों में कितनी हो, दो से तीन प्रतिशत तक की हो, तो इसको एक तरह से हम क्या कह सकते हैं, रेंगती हुई मुद्रास्फीति कह सकते हैं।
और फिर आज का जो हमारा अंतिम प्रश्न है इन्फ्लेशनरी गैप के बारे में है, स्फीतिक अंतराल की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? ठीक है, स्फीति अंतराल मतलब जब अर्थव्यवस्था में समग्र मांग जो होती है वो समग्र पूर्ति से ज्यादा होती है पूर्ण रोजगार स्तर पर, इसको हम क्या कहते हैं? इन्फ्लेशनरी गैप कहते हैं। और ये जो अवधारणा है वो किसके द्वारा की दी गई है? प्रोफेसर किन्स के द्वारा। तो आज की क्लास में इतना ही।